Students, आज हम बताएंगे Test of Agency या Agency की परिशा कहां पर Agency कारे कर रही है, कहां पर नहीं कर रही है, इस बात को आप कैसे चेक करेंगे, कैसे टेस्ट करेंगे, कैसे पता लगाएंगे कि और एजेंट शब्का इस्तेमाल करने से कोई वेक्ती Agent या मुख्या नहीं हो जाता है हम किसी को agent कह देते हैं तो इसका मतलग यह नहीं है वो agent है यह मुखी है agent एक वो person होता है जो की मुखिया की और से कारे करने की जिसको powers होती है agent is a person who is authority to function on behalf of principle एक तो महत्यकून काम यह होता है दूसरी महत्यकून बात ही होते है की agent वेवेक्ती होता है जो की मुखिया की और से third party से मुखिया की और से अनुबंद कर सकता है और मुखिया और third party के बीच में contextual relations पैदा करता है तो agent is a person who makes contextual relation between the third party and the principle क्योंकि agent के द्वारा कियेगे समस्त कारियों के लिए मुखिया जिम्मेदार होता है agent तो कि उसकी और से represent करने वाले वेक्ती होता है उसकी और से प्रतिद्रत करने वाले वेक्ती होता है बाकी सारी जिम्मेदारी मुखिया की होती है तो principle is responsible for all the acts of the principle of acts of the agent तो agent is only the person who acts on behalf of the principal अर्था महत्रकुन बातें ये हैं कि agency का relation इस पस्ट रूप से अगरवित रूपूस हो सकता है The agency can be established in express form or implied form उसके लिए लिखित में अनुबंद रिटेन में contract होने की आशक्ता नहीं होती है किसी वेक्ती ने किसी वेक्ती को agent कर दिया और उसके काम के लिए responsibility ले ले लेता है तो वो चाहे मोखिक हो या लिखित हो वो agency का relation कहलाएगा दूसी महत्रकुन बात होती है कि agent मुखिया की और से contractual relation third party से establish करने की capacity रखता है याने वो third party से अनुमंदात्पक संबंद इस्तावित कर लेता है और वो अनुमंदात्पक संबंद के लिए मुखिया जिम्मिदार होता है तो वो authorize किये जाता है मुखिया की ओर से कि वो third party से contract करे किसी भी अगर एजेंट ने कोई कॉंट्रेक्ट किया है तो वो इस तरह से माना जाता है जैसे कि मुखिया नहीं थर्ड पार्टी से कॉंट्रेक्ट किया है इसलिए से मुखिया एजेंट के समस्त काम के लिए उसके दोरा समस्त कारे के लिए जिम्मधार होगा एक्स कंपनी है एक्स कंपनी ने वाई को कोटा में एजेंट ने उट किया किसी मार्केटिंग का काम करने के लिए कोई माल बेचने के लिए वाई ने माल उसके इंस्ट्रक्शन करने लिए सार केश भी बेचा क्रेडिट भी बेचा अब credit माल बेचा credit माल बेचने के बाद ने recovery नहीं हुई तो उसके लिए agent जिम्मेदार नहीं है उसका loss जो है principal के account में transfer होगा और principal shall be responsible for the losses और profit भी उसको जाएगा तो कहने का मतलब यह है कि agent मुख्या की और से काम करता है मुख्या की पूरी जिम्मेदारी होती है मुख्या सारे काम को अपनी जिम्मेदारी में वो तो के अल एक माध्यम होता है काम करने का एक represent करने का एक media होता है तीसे मैधमल बात यह है कि मुख्या के अंदर contractual capacity होना चाहिए agent में contractual capacity हो या ना हो इससे कोई फर्ग नहीं पड़ता है एजेंट ही हो सकता अंसाउंड माइंड का हो एजेंट हो सकता है एवेस्क हो तो एक एवेस्क को एजेंट बनाया जा सकता है लेगि एवेस्क के किसी को एजेंट नहीं बना सकता है एवेस्क मुख्या नहीं हो सकता है याना मुख्या के अ employer का agent नहीं होता है हमेशा इधान रखनी की बात है employer और employee की बीच में agency के संबंद नहीं पाई जाते हैं तो employee is not agent of employer वो केवल उसकी services जोती है उसके लिए paid payment किया जाता है और इसके लिए वो उसके बीच में कभी भी principal मुखिया और agent के संबंद नहीं होते हैं एक contractor होता है वो agent नहीं होता है contractor is not agent contractor को particular कारी दिये जैता है और particular कारी को करने के लिए particular उसको payments दिये जाती है इसलिए agent वो नहीं होता है contractor is not an agent agent different चीज़ है agent तो भागायदा मुख्या की तरह से appointment के जाता है और उसके लिए जिम्मिदार होता है तो आपको एजेंसी कॉंट्रेक्ट आफ एजेंसी आपको देख लेना चाहिए तेंक्यू